हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Education Stage यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको samikaran HAL karna सिखाएंगे और सबसे आसान तरीका बताएंगे। देखिए, पहला सवाल दिया गया है एक्स स्क्वायर माइनस उनचास बराबर जीरो। तो हमको samikaran HAL करने का मतलब है कि x का मान निकालना है। तो हम क्या करेंगे, जो x वाला पद है उसको एक तरफ रखेंगे और जो x वाला पद नहीं है उसको जीरो के उस पार ले जाएंगे। तो जब हम कोई संख्या जीरो के उस पार जाती है पक्षांतर होकर के, तो चिन्ह बदल जाता है। इसके आगे माइनस का चिन्ह है तो इस पार जब आएगी तो प्लस का चिन्ह हो जाएगा। अब प्लस का चिन्ह आगे दर्शाया नहीं जाता है। ठीक, अब हो गया x की पावर दो, इसको पढ़ते हैं एक्स स्क्वायर, x की घाते दो पढ़ें या x की पावर दो पढ़ें। ठीक, तो एक्स स्क्वायर बराबर उनचास लिखा गया है। तो अगर हमको केवल x का मान निकालना है तो हम क्या करेंगे, दोनों ओर वर्गमूल लेंगे, है ना। तो हम यहाँ लिख देंगे दोनों ओर वर्गमूल लेने पर, दोनों ओर वर्गमूल लेने पर, लेने पर, ठीक। अब हम दोनों ओर वर्गमूल लेंगे, एक्स स्क्वायर बराबर उनचास, इसमें भी वर्गमूल लगा दिया। अब जब कोई संख्या स्क्वायर में लिखी होती है और उसका वर्गमूल लिया जाता है तो स्क्वायर हट जाता है, तो इस वर्ग से इसको हम हटा देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा x। और अब उनचास का वर्गमूल होता है तो आप मान रख सकते हैं, अगर नहीं होता है तो आप क्या करेंगे, तो इसका वर्गमूल होता है, उनचास का वर्गमूल क्या होता है, सात होता है, तो x बराबर हो जाएगा सात। इस प्रकार जो है हम समीकरण निकालते हैं। अगर वर्गमूल लेना, मान लीजिए किसी संख्या का वर्गमूल नहीं निकल रहा है, तो हमने कई वीडियो बता रखे हैं जिनका वर्गमूल नहीं निकलता उनका वर्गमूल कैसे निकाला जाता है, तो वो वीडियो अगर आप देखना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगी, वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं। आगे दूसरा सवाल हल करते हैं। दूसरा सवाल दिया गया है सात एक्स प्लस तीन बराबर चौबीस। तो सबसे पहले हम सात एक्स को इधर रखेंगे और जो प्लस का तीन दिया गया है इसको चौबीस की तरफ भेज देंगे। तो जब चौबीस की तरफ प्लस वाला तीन जाएगा तो माइनस का तीन बन जाएगा। ठीक, अब आगे हम क्या हल करते हैं, आगे चौबीस में तीन को घटा देते हैं और जो जैसा लिखा हुआ है उसी प्रकार लिख देते हैं। तो चौबीस में जब तीन हम घटाएंगे तो इक्कीस बचेगा। अब, अब यहाँ पर हम ध्यान दें, सात एक्स जो लिखा गया है तो इसके बीच में गुणा का चिन्ह छिपा हुआ है। याद रखना, अगर साथ में कोई संख्या लिखी रहती है तो उसके बीच में गुणा का चिन्ह छिपा रहता है। तो ये जो है अचर पद है और ये चर पद है, तो इसके बीच में गुणा का चिन्ह छिपा हुआ है। तो हमको मान निकालना है x का, तो हम x को इधर रखेंगे और सात को जब हम उधर पक्षांतर करेंगे तो भाग में आ जाएगा। ठीक, भाग में का मतलब होता है गुणा में, सॉरी बटे में। तो सात जो यहाँ गुणा में था इधर हम भेजेंगे तो भाग में आ जाएगा, तो बटे में हम इसको कर देते हैं इस प्रकार। अब हम सात का भाग इक्कीस में देते हैं तो कितने बार जाता है? सात एक कम सात, सात दूनी चौदह, सात त्रिक इक्कीस, तीन बार जाता है। तो x का मान जो आया वो तीन आ गया इस प्रकार। ठीक, अब आगे दो और सवाल दिए गए हैं, इनको थोड़ा सा जल्दी करते हैं। ठीक, पाँच एक्स प्लस तीन बराबर तीन एक्स प्लस ग्यारह लिखा हुआ है, तो हम जो एक्स वाले पद हैं उनको एक तरफ लिख लेते हैं और जो अचर पद हैं उनको एक तरफ लिख लेते हैं। तो तीन एक्स इधर ले आएंगे तो माइनस का तीन एक्स हो जाएगा, बराबर ग्यारह लिखा है तो ग्यारह लिख देंगे, और इस तीन को हम उधर ले गए हैं तो माइनस का तीन हो जाएगा। ठीक, अब पाँच एक्स में तीन एक्स घट गए तो कितने बचे? दो एक्स बचे, और ग्यारह में तीन चले गए आठ बचे। अब हमने बताया था एक्स के और दो के बीच में गुणा छिपा हुआ है, तो एक्स बराबर जब हम लिखेंगे तो आठ ये भाग में आ जाएगा दो। ठीक, तो अब हम इसको दो से काट देंगे, दो चार को आठ, तो x बराबर क्या आ गया? चार आ गया। इस प्रकार इसका मान भी निकल आया। अब आगे देखते हैं, सात प्लस सॉरी एक्स प्लस सात बराबर टू एक्स प्लस चार, दो एक्स प्लस चार। तो हम पहले यहाँ पर ध्यान देंगे, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस दिया गया है कि अगर हम इसको इधर पक्षांतर करके लाते हैं तो ये संख्या बड़ी है तो नहीं घटेगी, तो आप इससे घबराएं नहीं, आप जैसा नियम होता है आप वैसा करते रहें। चलें, ठीक, तो टू एक्स इधर हम ले आए, अब इस सात को उधर हम भेजेंगे तो चार माइनस सात। ठीक, अब हम यहाँ पर ऐसे नहीं घटा देंगे कि एक्स में टू एक्स घटा देंगे, अब हम देखेंगे कौन सी संख्या बड़ी है, माइनस वाली संख्या बड़ी है तो माइनस वाली संख्या में प्लस वाली संख्या को घटाएंगे। तो टू एक्स था माइनस का और एक एक्स घट गया प्लस का, तो माइनस का एक्स बचेगा, एक एक्स बचेगा तो एक नहीं लिखा जाता, केवल एक्स लिखा जाता है। और यहाँ पर माइनस का सात था, प्लस का चार चला गया तो माइनस का तीन बचा। अब दोनों तरफ अगर सेम चिन्ह आ रहे हों तो उनको कैंसिल कर दिया जाता है, तो x बराबर क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। इस प्रकार इनको जो है हम काट देते हैं, अगर सेम चिन्ह आ रहे हैं तो हम काट देते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.